देश और देश के सबसे बड़े प्रदेश uttar pradesh से एक बड़ी खबर। samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष और uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने loksabha से दिया इस्तीफा। loksabha अध्यक्ष ओम बिरला को उन्होंने सौंपा इस्तीफा। आजमगढ़ से loksabha सांसद रहे akhilesh yadav ने सपा के राष्ट्रीय महासचिव रामगोपाल यादव और सपा के ही राज्यसभा सांसद विशंभर प्रसाद निषाद की मौजूदगी में ओम बिरला को अपना इस्तीफा सौंप दिया। loksabha से akhilesh yadav के इस्तीफे के बाद uttar pradesh की राजनीति गरमाने लगी है कि क्या अब akhilesh yadav पूरी तरह से uttar pradesh की राजनीति करने जा रहे हैं, क्या आगामी विधानसभा की चुनाव की तैयारी वो अभी से करने जा रहे हैं या इसके पीछे और भी कोई दांव है। गौरतलब है कि akhilesh yadav के साथ-साथ रामपुर से सांसद आजम खान ने भी इस्तीफा दिया है और क्योंकि आजम खान की सीट और akhilesh yadav की सीट रामपुर और आजमगढ़ हैं, ऐसी सीट पर samajwadi party हमेशा से मजबूत रही है, तो इससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि उपचुनाव में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को हराकर samajwadi party एक माहौल बनाने की कोशिश करेगी, जिसे ये साबित करेगी कि 2024 के पहले भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई दल हरा सकता है तो वो samajwadi party है। संभवतः इसी रणनीति के तहत akhilesh yadav ने ये इस्तीफा दिया है, जिससे न सिर्फ uttar pradesh बल्कि पूरे देश की राजनीति गर्मा गई है। अब देखना दिलचस्प होगा कि रामपुर और आजमगढ़ में खाली हुई loksabha सीट पर किसे चुनाव लड़ाया जाएगा। कोई samajwadi party का नेता लड़ेगा, akhilesh yadav आजम खान के परिवार से कोई लड़ेगा, या फिर samajwadi party से भी इतर गठबंधन सहयोगियों के भी किसी व्यक्ति को वहां पर लड़ाया जा सकता है। आने वाले दिनों में uttar pradesh में राजनीति फिर से रोचक होने वाली है, जब उपचुनाव होंगे इन loksabha सीटों पर। इसी के साथ 2024 के loksabha चुनाव का एक मूड बनाया जाएगा और इसके साथ ही ये भी बात स्थापित कर दी जाएगी कि akhilesh yadav 2027 की तैयारी 2022 से ही करने लगे हैं। ऐसे ही ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहें बोलता uttar pradesh और Bolta Hindustan, जहां पर हम आपको खबरों और वीडियो के माध्यम से तमाम राजनीतिक और अन्य घटनाक्रमों से अवगत कराते रहेंगे।